हेलो दोस्तों, मैं हूं जगदीश जोशी। आज के इस video में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि हम लोग proximity sensor के कनेक्शन कैसे करते हैं Power Contactor और एक M Y two N twenty four volt relay के साथ में। यहाँ पे मेरे पास M Y two N twenty four volt की रिले है और इसमें यहाँ पे देखो ग्रीन कलर का इंडिकेशन दिया हुआ है, इसका मतलब कि ये डी सी की रिले होगी हम लोगों की। और सेम अगर M Y two N A C relay होती तो यहाँ पे देखो रेड कलर का एक इंडिकेटर होता। तो ये मेरा 220 वोल्ट की रिले है और ये हम लोगों की डी सी 24 वोल्ट की रिले है। अब मेरे पास जो proximity sensor है वो PNP और एनपीएन दोनों ही है। अब ये जो हम लोगों के पास proximity sensor है ये ओमरोन का सेंसर है, ओके, और ये एक PNP सेंसर है। यहाँ पे वायर पे लिखा हुआ है PNP, ठीक है। और सेम इसी तरीके से यहाँ पे एक एनपीएन सेंसर है हम लोगों के पास, ये NPN proximity sensor है। दोनों के कनेक्शन बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप आज के इस लेक्चर में मैं आप लोगों को समझाऊंगा। अगर आप लोगों का रिले यहाँ पे 12 वोल्ट की भी रिले हम लोग कंट्रोलिंग में यूज़ करते हैं कई बार, अगर 12 वोल्ट की रिले है तो आप लोगों को उसके बाद पावर सप्लाई चाहिए होगी 12 वोल्ट की, ठीक है। यहाँ पे मेरे पास एक 12 वोल्ट की भी पावर सप्लाई है, ठीक है, प्लस 12 वोल्ट इसका फाइव एम्पियर की ये पावर सप्लाई है हम लोगों के पास। लेकिन ये रिले हम लोगों का यहाँ पे 24 वोल्ट का है, तो मुझे यहाँ पे 24 वोल्ट का पावर सप्लाई की ज़रूरत होगी, तो यहाँ पे मैं 24 वोल्ट की पावर सप्लाई यहाँ पे यूज़ करूँगा, ठीक है। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप हम लोग इसके कनेक्शन देख लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग क्या काम करेंगे, हम लोग जो हमारे एसी वाले कंपोनेंट हैं जो कि एसी पे हम लोगों के काम करेंगे उनमें हम लोग न्यूट्रल कनेक्ट कर देते हैं। तो एसी सप्लाई में हमारा पावर सप्लाई जिसको कि हम 220 वोल्ट का इनपुट देंगे, और ये हम लोगों का कॉन्टैक्टर है तो इसमें न्यूट्रल हम लोग डायरेक्ट कंट्रोल करेंगे और जो हमारा लाइन है उसको हम लोग इस रिले की मदद से कंट्रोल करेंगे, ओके। और इस रिले को हम लोग अपने proximity sensor से ऑन करेंगे। तो किस तरीके से होता है ये पूरा लॉजिक कैसे बनता है बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को समझाऊंगा। तो सबसे पहले मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे अगर आप लोग पावर सप्लाई में देखोगे तो line, neutral, earth, V minus और वी प्लस लिखा हुआ है। वी माइनस का मतलब होगा कि यहाँ पे हमको प्लस ट्वेंटी फोर वोल्ट मिलेगा और जो ये वी माइनस लिखा हुआ है यहाँ पे हम लोगों को जीरो वोल्ट मिलेगा, ओके। और लाइन और यहाँ पे न्यूट्रल पे हम लोग इनपुट सप्लाई कनेक्ट करेंगे। तो मैं एक काम कर लेता हूँ, मैं यहाँ पे जो हम लोगों का न्यूट्रल वाला टर्मिनल है यहाँ पे मैं दो वायर जल्दी से कनेक्ट कर देता हूँ, क्योंकि यहीं से मुझे लूप बना करके अपने कॉन्टैक्टर को देना होगा। या फिर मैं एक काम करता हूँ, सबसे पहले अपने कॉन्टैक्टर के ए टू वाले टर्मिनल पे मैं एक वायर कनेक्ट कर देता हूँ जो कि मेरा न्यूट्रल होगा, ओके। तो यहाँ पे मैंने ये ब्लू कलर की वायर कनेक्ट कर दी। अब जो ये वायर है मेरी, इन दोनों वायर को, ये मेरा न्यूट्रल है जो कि मेन न्यूट्रल है मेरा, इसको मैं अपनी पावर सप्लाई के साथ में यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूँ न्यूट्रल वाले टर्मिनल पे, ओके। तो ये भी हम लोगों का यहाँ पे कनेक्ट हो गया एंड इस वाली वायर को भी मैं यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूँ और इसके स्क्रू में यहाँ पे जल्दी से टाइट कर देता हूँ।
तो यहाँ पे देखो मैंने न्यूट्रल कनेक्ट कर दिया। उसके बाद यहाँ पे हम लोग क्या काम करेंगे, हम लोग सबसे पहले तो ये जो मेरा proximity sensor है ये मेरा थ्री वायर सेंसर है। तो proximity sensor में अगर थ्री वायर का है तो उसमें तीन वायर होती हैं। फर्स्ट होता है अपना ब्राउन, दूसरा होता है ब्लू और थर्ड होता है हम लोगों का यहाँ पे ब्लैक। तो ब्राउन और ब्लू को हम लोग इनपुट 24 वोल्ट देते हैं। ब्राउन वाले पे प्लस 24 वोल्ट कनेक्ट होगा और ब्लू वाली वायर पे आपका 0 वोल्ट कनेक्ट होगा। अगर आपका PNP सेंसर है तो ब्लैक वाली वायर से आपको प्लस 24 वोल्ट मिलेगा। ओके, और इसी की जगह अगर एनपीएन सेंसर होता तो कनेक्शन यहाँ पे ब्राउन और ब्लू के सेम होते, 24 वोल्ट हम लोग इसको कनेक्ट करते, 24 वोल्ट और 0, और यहाँ पे जो ब्लैक वाली वायर है यहाँ से हम लोगों को 0 वोल्ट मिलता। ठीक है, तो यहाँ पे मैं एक काम करता हूँ, सबसे पहले तो जो ये ब्राउन वाली वायर है इसको हम लोग प्लस वी के साथ में यहाँ पे कनेक्ट कर देते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे ये जो प्लस वी है यहाँ पे मैं इस वायर को कनेक्ट करता हूँ। इससे क्या होगा कि हमारे proximity sensor को यहाँ पे 24 वोल्ट यहाँ से मिल जाएगा, प्लस 24 वोल्ट यहाँ से हमको मतलब सेंसर को मिल जाएगा। अब जो ये ब्लू कलर की वायर है यहाँ पे हम लोग क्या काम करेंगे, क्योंकि मेरा जो रिले है वो भी 24 वोल्ट का है, तो यहाँ पे हम लोग क्या काम करेंगे, 0 वोल्ट अपने पावर सप्लाई से लेकर के हम लोग इस रिले में भी कनेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैं क्या काम करूँगा, जो ये ब्लू कलर की वायर है इस ब्लू कलर की वायर को मैं यहीं से एक लूप और बनाऊंगा, यानी कि यहाँ से दो वायर जाएंगी, या फिर मैं एक काम करता हूँ, जो हम लोगों का यहाँ पे तेरह नंबर वाला टर्मिनल है हमारे इस रिले का, यहाँ पे मैं एक वायर कनेक्ट कर देता हूँ। ओके, जो कि हम लोगों का जीरो वोल्ट होगा, क्योंकि मुझे इस रिले को ऑन करने के लिए भी प्लस ट्वेंटी फोर वोल्ट और जीरो मुझे कनेक्ट करना पड़ेगा। जीरो में डायरेक्ट कनेक्ट कर देता हूँ और प्लस ट्वेंटी फोर वोल्ट हमारे proximity sensor से मिलेगा। ठीक है, तो इस ब्लू वाली वायर के साथ में मैं एक काम करता हूँ, जल्दी से यहाँ पे अपने जो proximity sensor का ब्लू वाला वायर है इसको और ये ब्लू वाली वायर, इन दोनों को मैं माइनस वी पे कनेक्ट कर देता हूँ। ओके, तो ये हम लोगों का यहाँ पे कनेक्ट हो गया। मैं स्क्रू थोड़े से लूज करता हूँ यहाँ पे और इस वाली वायर को भी मैं यहाँ पे जल्दी से कनेक्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पे देखो मैंने ये वायर भी यहाँ पे कनेक्ट कर दी है। ठीक है, तो हम लोगों का यहाँ तक के कनेक्शन जो है वो कंप्लीट हो चुके हैं। अब मैं क्या काम करूँगा, जो ये ब्लैक वाली वायर है हमारे proximity sensor की, इसको हम लोग कनेक्ट कर देंगे अपने इस रिले के 14 नंबर वाले टर्मिनल पे, यानी कि ए वन वाले टर्मिनल पे। ठीक है, ये रिले का ए वन वाला टर्मिनल है। बहुत सिंपल होते हैं इसके कनेक्शन। जो ये नीचे के दो टर्मिनल हैं ये कॉइल के टर्मिनल हैं, ऊपर के जो दो टर्मिनल हैं ये कॉमन के टर्मिनल होते हैं, और सेम इसके पीछे ये जो दो टर्मिनल हैं, ये मैं दिखा देता हूँ आपको रिले हटा करके, ये जो दो टर्मिनल हैं ये इसके एनओ टर्मिनल होते हैं और ये जो दो टर्मिनल नीचे हैं ये इसके एनसी टर्मिनल होते हैं। तो इंटरव्यू में अक्सर आप लोगों से हो सकता है कि पूछा जाए तो आप लोग इसका ध्यान देना। उसके बाद यहाँ पे मैं क्या काम करूँगा, यहाँ पे मैं लाइन वायर कनेक्ट करूँगा। तो सेम मुझे क्या काम करना पड़ेगा, मुझे सबसे पहले तो अपने इस रिले के कॉमन वाले टर्मिनल पे एक वायर कनेक्ट करनी पड़ेगी, क्योंकि मुझे यहाँ पे लाइन सप्लाई डायरेक्ट कनेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लाइन वायर जो है रेड कलर की वायर, इसको मैं यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूँ। और सेम इसी के साथ में जो हम लोगों का मेन लाइन सप्लाई जो आ रही होगी, ठीक है, जो कि इस वाली वायर से आएगी रेड वाली से, इसको मैं कनेक्ट कर देता हूँ यहाँ पे, ठीक है, जो हमारा पावर सप्लाई का यहाँ पे एल वाला टर्मिनल है, यानी कि लाइन वाला टर्मिनल है। तो इन दोनों वायर्स को मैं इस तरीके से यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूँ। ओके, तो ये दोनों वायर्स भी मैंने यहाँ पे कनेक्ट कर दिए हैं। अब मुझे क्या काम करना है, मेरे कनेक्शन यानी कि रिले हम लोगों की ऑन हो जाएगी अब इस proximity sensor से, और हमने अपने रिले के कॉमन पे भी लाइन वायर कनेक्ट कर दी। कॉन्टैक्टर में हम लोगों का न्यूट्रल पहले से ही कनेक्ट है, तो अब रह क्या गया कि हम लोगों का जो ये रिले है इसके एनोड टर्मिनल से हमने अपने कॉन्टैक्टर के ए वन वाले टर्मिनल पे हमने लाइन वायर कनेक्ट करनी है, ठीक है। तो ये जो मेरा कॉमन है, इस कॉमन का जो एनओ होगा वो ये वाला होगा और एनसी ठीक इसके नीचे होगा। ओके, तो ये नंबर है अपना 12 नंबर, ये टर्मिनल है, और ये वाला जो टर्मिनल है हम लोगों का ये 8 नंबर है। तो यहाँ पे मैं एक काम करता हूँ, जल्दी से एक वायर यहाँ पे मैं कनेक्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, ये मैंने यहाँ पे वायर कनेक्ट कर दी है, और सेम ये जो वायर है हम लोगों की, इसको हम लोग कनेक्ट कर देंगे अपने कॉन्टैक्टर के ए वन वाले टर्मिनल पे, ठीक है। तो ये वायर हम लोगों ने ए वन वाले टर्मिनल पे इस तरीके से कनेक्ट कर दी है, ठीक है। तो कनेक्शन यहाँ पे हम लोगों के हो चुके हैं एक PNP सेंसर के साथ में। अब मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे मैं सप्लाई ऑन करता हूँ, ठीक है, पावर ऑन करता हूँ। यहाँ पे आप लोग देखोगे जो हमारी पावर सप्लाई है इस पे एक इंडिकेशन हम लोगों को मिल रहा है। अब जो ये मेरा proximity sensor है, जैसे ही ये proximity sensor हम लोगों का किसी मेटल के साथ में यहाँ पे आएगा, तो यहाँ पे देखो जैसे ये सेंस हुआ तो हम लोगों का ये रिले ऑन हो गई और इस रिले से हमारा कॉन्टैक्टर ऑन हो गया। अब ये रिले 24 वोल्ट की है, तो हमें क्या काम करना पड़ेगा, पहले अपने सेंसर से हमें एक रिले ऑन करनी पड़ेगी और उस रिले से हमको अपना 220 वोल्ट का जो कॉन्टैक्टर है उसको ऑन करना पड़ेगा। ओके, ये देखो, तो ये हमारा एक PNP सेंसर है। तो इस तरीके से आपके एक PNP सेंसर के कनेक्शन जो है वो होंगे, ठीक है। मैं यहाँ पे टेस्टर से भी आप लोगों को दिखा देता हूँ। ये सेंसर हमारा यहाँ पे देखो इंडिकेशन आएगा सेंसर का, जैसे ही आ, कोई भी जो ऑब्जेक्ट है, सेंसिंग ऑब्जेक्ट, वो सेंसर के सामने आएगा तो आपका सेंसर जो है वो सेंस करेगा उसको और ये आउटपुट दे देगा, ठीक है। ये तो हम लोगों का एक PNP सेंसर है। अब सेम इसकी जगह अगर एनपीएन सेंसर होता तो हम लोग यहाँ पे क्या काम करते, मैं उसके भी यहाँ पे कनेक्शन आप लोगों को जल्दी से करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देखो, ये है मेरे पास एक एनपीएन सेंसर। अब एनपीएन सेंसर के केस में हम लोग क्या काम करेंगे, कनेक्शन तो ब्राउन ब्लू के बिल्कुल सेम होंगे, ठीक है। हम लोग पावर के साथ में 24 वोल्ट 0 और प्लस 24 के साथ में हम लोग इसको कनेक्ट कर देंगे, लेकिन जो ब्लैक वाली वायर है इससे हमको जीरो वोल्ट मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो मैंने डायरेक्ट जीरो वोल्ट कनेक्ट किया था अपनी पावर सप्लाई से इस रिले को, तो यहाँ पे एनपीएन सेंसर के केस में हम लोग क्या काम करेंगे, हम लोग यहाँ पे plus twenty four volt direct connect करेंगे अपनी पावर सप्लाई से, और जो मेरा ब्लैक वाला वायर है जो मुझे PNP सेंसर से 24 वोल्ट दे रहा था, उसकी जगह पे हम लोग क्या काम करेंगे, ब्लैक वाली वायर को हम लोग यहाँ पे कनेक्ट करेंगे जीरो वोल्ट पे, यानी कि तेरह नंबर वाले टर्मिनल पे, क्योंकि मुझे एनपीएन सेंसर से जीरो वोल्ट मिलेगा, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, पावर यहाँ पे ऑफ कर देता हूँ, और उसके बाद यहाँ पे जो हमारे पावर सप्लाई पे हम लोगों ने कनेक्शन किए हुए थे उस कनेक्शन को हम लोग यहाँ पे खोल देते हैं। बाकी कनेक्शन सब कुछ सेम रहेंगे, सिर्फ हमें इस रिले के कनेक्शन जो हैं वो यहाँ पे चेंज करने हैं, ओके। तो ये हम लोगों का proximity sensor, इसको हम लोग यहाँ पे हटा देते हैं। ये हम लोगों का एक PNP सेंसर है, ठीक है। और यहाँ पे जो मैंने यहाँ पे ए टू पे जीरो वोल्ट कनेक्ट किया हुआ था, इसको अब मैं अपने रिले के ए वन वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर देता हूँ, ओके। तो ये हम लोगों का ए वन वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर दिया मैंने। और यहाँ पे हम लोग अपनी पावर सप्लाई में क्या काम करेंगे, जो ब्लू कलर की वायर है यानी कि ब्राउन कलर की जो वायर है, जहाँ पे हम लोग 24 वोल्ट कनेक्ट करेंगे, इस ब्राउन कलर की वायर को हम लोग कनेक्ट कर देते हैं प्लस वी पे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे प्लस 24 वोल्ट हम लोगों को मिलेगा। और इसी के साथ में मैं अपने proximity sensor की ये वायर भी कनेक्ट कर देता हूँ, ठीक है। और इस टर्मिनल को हम लोग यहाँ पे टाइट कर देते हैं। तो ये यहाँ पे हो गया। अब जो हम लोगों का यहाँ पे ब्लू कलर की वायर है, इस ब्लू कलर की वायर को हम लोग कनेक्ट कर देंगे माइनस वी यानी कि जीरो वोल्ट पे, ठीक है। तो ये वाली वायर भी हम लोगों की यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगी। मैं स्क्रू यहाँ पे जल्दी से टाइट कर देता हूँ, ओके। तो पावर सप्लाई के कनेक्शन यहाँ पे हो चुके हैं। और जो ये ब्लैक कलर की वायर है, जो कि फीडबैक वायर होती है हम लोगों की, इस वायर को हम लोग कनेक्ट कर देते हैं सीधा अपने रिले के तेरह नंबर वाले टर्मिनल पे, यानी कि ए टू पे, ओके। तो ये ए टू वाला टर्मिनल है, इसको मैं यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूँ, ठीक है। ये कनेक्ट हो गया। अब मैं जल्दी से पावर ऑन कर देता हूँ। तो ये हो गया हम लोगों का यहाँ पे पावर ऑन। पावर सप्लाई पे आप लोग देख सकते हो यहाँ पे इंडिकेशन आ रहा है। अब मैं इस सेंसर को यहाँ पे सेंस करवाता हूँ। यहाँ पे देखो, ओके, तो ये हमारा कॉन्टैक्टर अभी भी ऑन हो रहा है। हम लोगों ने सिर्फ इन कनेक्शंस को यहाँ पे चेंज करना है, ठीक है, रिले के कनेक्शन को, बस बाकी कनेक्शन हमारे सारे सेम ही रहेंगे। तो ये देखो, ये हमारा एक एनपीएन सेंसर है और ये भी हम लोगों का यहाँ पे ऑन हो रहा है। अब अगले लेक्चर में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि हम लोग किस तरीके से चेक करें कि हमारा PNP सेंसर कौन सा है और एनपीएन सेंसर कौन सा है। अगर आपको ये लेक्चर चाहिए तो आप लोग मुझे वीडियो के नीचे कमेंट करके बताना कि कैसे हम लोग चेक करते हैं कि एनपीएन और PNP सेंसर कौन सा है। अब देखो, इस सेंसर पे कुछ भी नहीं लिखा हुआ कि ये PNP सेंसर है या फिर एनपीएन सेंसर है। अब हम लोग कैसे चेक करेंगे इस सेंसर को, ठीक है। आप लोग मुझे वीडियो के नीचे कॉमेंट करके बताना कि आपको ये लेक्चर चाहिए या नहीं। तो जो भी आपके फीडबैक्स होंगे उसके अकॉर्डिंग मैं अगला लेक्चर फिर इस टॉपिक के ऊपर ला दूंगा। ओके, अगर आप लोगों को इस लेक्चर से कुछ चीज़ समझ में नहीं आई या फिर कोई भी अगर आप लोगों का डाउट रह गया तो वीडियो के नीचे प्लीज़ कमेंट करके मेरे को ज़रूर बताना, क्योंकि कमेंट करने का कोई पैसा नहीं लगना है। अगर कोई भी डाउट हो तो जल्दी से आप लोग कमेंट बॉक्स में आओ, वहाँ पे मैं आपका वेट कर रहा हूँ और वहाँ पे आप लोग अपने फीडबैक्स दो, अपने डाउट्स पूछो मेरे से। और अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को आप लोग लाइक कर सकते हो, अपने फ्रेंडों में भी इस वीडियो को शेयर कर सकते हो। और अगर आप लोग इस चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको हमारी सभी न्यू वीडियोस का नोटिफिकेशन लगातार मिल सके। So thanks for watching guys, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में।